प्रैक्टिस कर रहे हैं और ये हमारा Crash Course चल रहा है जिसमें हम आपको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करा रहे हैं। तो आपको मालूम है प्रैक्टिस के साथ देखो, एक तो प्रैक्टिस होती है सब्जेक्ट वाइज और एक होती है प्रैक्टिस मेनली मॉक। और मैं हमेशा अपनी हर क्लास में बोलता हूं, चाहे वो cuet की हो चाहे वो भाई ssc की हो, कि बिना मॉक लगाए पेपर नहीं निकाल सकते आप, ठीक है भाई। सिर्फ और सिर्फ मॉक प्लस में क्वेश्चंस की, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, जो हमारा Crash Course का उसका उद्देश्य क्या है, उसका उद्देश्य है प्रैक्टिस। मतलब मॉक तो आपको लगाना ही है। तो यहाँ पर हमारे मॉक हैं, आप ये भी ले सकते हो। मॉक आप कहीं से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ पे नौ सौ, नाइन हंड्रेड रुपीज में दस मॉक से हमने अपना प्राइस ऑलरेडी बहुत ज्यादा कम रखा है, आप कहीं से भी चेक कर लेना। देखो मॉक यहाँ पे आपको हर डेली बेसिस पे एक एक मॉक दिया जाएगा। आप कोई बच्चा अगर लेट ले रहा है, सोलह तारीख को ले रहा है, तो उसको कोई डरने वाली बात नहीं है कि सर ये डेट तो निकल गई, तो उसको सारे मॉक मिल जाएंगे, ठीक है। मतलब आपके टोटल टेन मॉक्स आपको मिलेंगे नाइन हंड्रेड रुपीज में। बाकी अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
पहला question, select the most appropriate synonym of the given word. Priority. Priority का सिनोनिम पूछा है, बताओ मेरा भाई प्रायोरिटी का सिनोनिम क्या होगा, जल्दी से बताओ। और यार प्रायोरिटी, प्रायोरिटी का मतलब होता है कि आप किसी को प्रायोरिटी देते हो, मतलब कि भैया इसको मैं प्रेफरेंस देता हूं, ये है मेरी चॉइस, ये मेरी प्रेफरेंस है। तो इसका मतलब क्या होता है, किसी को प्रायोरिटी देना मतलब उस चीज को प्रेफर करना, ठीक है। भाई तू राजमा चावल खाता है या दाल मखनी खाएगा? भाई मैं राजमा चावल को प्रेफरेंस देता हूँ, यही मेरी पहली प्रायोरिटी है, मैं तो यही खाऊंगा। तो प्रायोरिटी मीन्स क्या हो गया आपका, प्रेफरेंस हो गया, ठीक है। इन्फर करना, इन्फरेंस करना, इन्फर करना मतलब कोई चीज गेस करना। डेफरेंस, डेफरेंस मतलब देखो deference, D E F E R E N C, अच्छे से हर चीज को खोल खोल के देखेंगे। डेफरेंस का मतलब होता है रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट का मतलब होता है किसी को रेवरेंस देना, reverence, R E V E R A N C, deference, respect, reverence, venerance, ये सारे जो वर्ड हैं ये सारे वर्ड रिस्पेक्ट को दिखाते हैं। ये बात आपको क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए, ठीक है। देखिए तो आपका सिनोनिम क्या चला जाएगा, प्रेफरेंस आंसर हो जाएगा। सबसर्वियंस मतलब होता है सबसर्वियंट कौन होता है, जो हमेशा आपके आज्ञा में हो, one who is always ready to obey, जो आज्ञाकारी टाइप हो, ठीक है, सबसर्वियंस में हो, आज्ञा में हो। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट आता है हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, a large bundle bound for storage और ट्रांसपोर्ट, मतलब बेसिकली एक बोरी टाइप, एक गठरी हो जाती है ना ले जाने के लिए, एक बोरी हो जाती है जो सर पे बिठा के ले जाते हो, तो एक ऐसा लार्ज बंडल जो स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन के काम आता है, तो उसे क्या बोलते हैं, बीवाई बोलते हैं, बुके बोलते हैं, बेल बोलते हैं, ब्रूड बोलते हैं। जल्दी से बताओ क्या होगा। देखो यार लार्ज बंडल ब्राउन, इसको क्या बोलते हैं हम, इसे हम बोलते हैं bale, B A L E bale. Bale होता है आपका गठरी, ठीक है, जो, जो आपके ट्रांसपोर्टेशन या कोई चीज स्टोर करने के काम आए। बीवाई का मतलब क्या होता है, a group of girls, group of girls, a group of girls is called bevy, group of girls को बीवाई बोला जाता है, ठीक है।
बुके तो आप सबको पता ही है, आप लोग बुके लेके जाते हो, बेल मैंने आपको बता दिया, बेल आंसर होगा। अब बताओ ब्रूड क्या होते हैं? ब्रूड होते हैं यार किसी भी जानवरों के जो यंग वंस होते हैं ना, यंग बच्चे जो ऑफ स्प्रिंग्स होती हैं उनको हम कहते हैं ब्रूड। तो ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। एनिमल रियरिंग से बना है, ठीक है। तो ब्रूड, यंग वंस या ऑफ स्प्रिंग्स, आपका आंसर हो गया बेल। नेक्स्ट है हमारा इनकरेक्ट बताना है, बताओ क्या होगा incorrect. Mischievous, violence, existence, definitely. आपका करेक्ट आंसर है, यही गलत है, आपका आंसर है डेफिनेटली। डेफिनेटली की स्पेलिंग होती है D I F I N I T E L Y, ये आपका आंसर होगा। एग्जिस्टेंस जो चीज कोई एग्जिस्ट करती हो, डेफिनेटली मतलब कोई चीज सर्टन हो, पक्की हो, मिस्चीवियस मतलब शरारती, वायलेंस आपको पता ही है, फर्स्ट आपका आंसर हो गया। बहुत आसान था ये तो सी एच एस एल के हिसाब से भी। She was greatly dash by the nightmare she had. Nightmare मतलब बुरे सपने, ठीक है। नहीं आता तो ऑप्शन काटने की कोशिश करो। शी वॉज ग्रेटली क्या होगा, उसे बुरा सपना आया तो वो क्या हो गई, डर गई। बुरे सपने से तो सभी डरते हैं, नहीं जब कोई देखो बुरे सपने तो आते जाते रहते हैं यार, जिंदगी में इतना सब कुछ हो रहा है, बुरा सपना क्या कर लेगा। जब किसी को बुरा सपना आता है ना, फिर वो दो तीन दिन तक याद रहे, वो एक नाइट में रोज रात को आया हुआ बुरा सपना हो तो आप किसी को बताते हो, क्योंकि आप क्या हो जाते हो, आप मेरे भाई परटर्ब्ड हो जाते हो। आप मेरे भाई परटर्ब मतलब होता है कि आप टोटली क्या हो जाते हो, डिस्टर्ब हो जाते हो। तो एक नाइटमेयर से क्या हो गया, परटर्ब्ड हो गए। फियर मतलब डरना, ड्रेडेड मतलब भी हार्मफुल डरना, ट्रेम्बल मतलब डर से कांपना। तो भैया परटर्ब हो गई, शी वॉज ग्रेटली परटर्ब्ड मतलब बिल्कुल डिस्टर्ब हो गई थी by the nightmare she had, जो उसको नाइटमेयर आया था उससे, ठीक है। नेक्स्ट बताओ भैया, इनडायरेक्ट है, बहुत ही आसान है, ज्यादा कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। I like having South Indian breakfast said Arun to the receptionist. भाई अरुण ने रिसेप्शनिस्ट को बोला कि भैया मुझे क्या पसंद है, कि भैया मुझे साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट पसंद है। अब सुनो, अब, अब कुछ महारथी बच्चे आएँगे और इसे करने की कोशिश करेंगे गलत, और गलत कर देंगे इसको। देखो मेरे साथ समझो जो मैं समझा रहा हूँ आपको, सीधा आओ। देखो अरुण, अरुण की सेट टू आ रहा है तो आपको पता है टोल्ड में कन्वर्ट होगा, तो यहाँ भैया इज टेलिंग तो आ ही नहीं सकता, टेल्स तो आ ही नहीं सकता। जब पास्ट में दे रखा है तो आप रिपोर्टेड स्पीच, रिपोर्टिंग वर्ब को कैसे पास्ट में कर सकते हो, जब पास्ट में यहाँ पे दे रखी है तो आप प्रेजेंट में कैसे कर सकते हो, ये दो तो वैसे ही कट गए। अब आप ये देखो यहाँ पे आपका I like, ये किसमें दे रखा है आपका, I like having, I like subject है, ये वर्ब है, तो ये प्रेजेंट सिंपल में दे रखा है, ठीक है। तो आपका कन्वर्ट, कन्वर्ट किसमें होना चाहिए, सिंपल पास्ट में, मतलब पास्ट इंडेफिनिट में, ऐसे होता है ना डायरेक्ट में। भैया प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा तो पास्ट इंडेफिनिट में convert, simple present simple past में, जो मर्जी बोल लूं। तो आपका यहाँ पे I like था तो आई चेंज हो जाएगा उसके अकॉर्डिंग, तो क्या हो जाएगा, Arun told the receptionist that he liked, यहाँ पे ही आ गया, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म चाहिए थी आपकी, तो यही आंसर होगा। क्योंकि वो मुझे बोल रहा, वो बोल रहा है उसे कि भैया मुझे ये ब्रेक, मुझे ऐसा साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट पसंद है, ये कोई हैबिट नहीं है, पसंद है, और हैबिट में अंतर है। मुझे भैया कटलेट पसंद है, मेरी हैबिट थोड़ी ना है वो। अब आप लोग कहते हो कि हैबिट को डाल दो, तो ऐसे ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना, नॉर्मल नॉर्मल जाएगा, ये बस कंफ्यूजन के लिए दे रखा था। फोर्थ आंसर है इसका। नेक्स्ट Airlines have increased fares because according to the new rules only limiting passengers are allowed. ठीक है, एयरलाइंस की बात हो रही है, ये आपका सब्जेक्ट आ गया, सब्जेक्ट के बाद ये वर्ब आ गई, ये प्लूरल थी तो ये वर्ब आ गया और यहाँ पे we three आ रहा है तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में जा रहा है कि एयरलाइंस हैव इंक्रीज, एयरलाइंस ने इंक्रीज कर दिया है क्या, ऑब्जेक्ट आ गया, अपने फेयर इंक्रीज कर दिया, ठीक है। ये बिकॉज आपका एक कंजंक्शन आ गया, ये बिकॉज कंजंक्शन हो गया, अकॉर्डिंग टू आपका एक्ट कर रहा है कैसा, प्रीपोजिशन की तरह एक्ट कर रहा है according to the new rules. तो ये जो द न्यू रूल्स है ये तो इसका क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट हो गया। ओनली, ओनली किसको, अब इधर देखते हैं, ये ऊपर तक तो सारा सही है, ये देखते हैं only limiting passengers are allowed. मेरा भाई एक नाउन है ये, ठीक है, और ये limit, I am limiting, I am limiting you to do this, तो मैं तुम्हें लिमिट कर रहा हूं, मैं तुम्हारी लिमिट बांध रहा हूं कि तो भैया इससे ज्यादा कुछ मत करना, यही तुम्हारी लिमिट है। तो यहाँ पे लिमिटिंग एक वर्ब है, इस लिमिटिंग का मतलब यहाँ पर है, अगर आप लिमिटिंग लिखते हो तो उसका मतलब है कि आप किसी को कोई काम करने से रोक रहे हो। और एक वर्ड होता है यहाँ पर क्या, एक वर्ड होता है लिमिटेड। इस लिमिटेड का मतलब होता है बस इतने से ही, भैया लिमिटेड पैसेंजर है तो इतने सीमित, बेसिकली सीमित पैसेंजर है, इतने ही पैसेंजर है। तो ये एक नाउन है, नाउन से पहले क्या चाहिए मुझे, एक एडजेक्टिव चाहिए, तो इस लिमिटिंग की जगह मुझे लिमिटेड लिखना चाहिए। तो मेरा पार्ट ऑफ स्पीच भी करेक्ट हो गया, नाउन से पहले एडजेक्टिव आएगा इसलिए ईडी लगा के लिमिटेड आ रहा है, ठीक है, मतलब भी सही बैठ रहा है, तो हर चीजें सही है। ओनली लिमिटेड पैसेंजर्स, ये आ गया सब्जेक्ट, ये आ गया plural, only limited passengers are allowed. अगर किसी को मेरी बात समझ में आ गई तो बहुत अच्छी बात है, अगर किसी के ऊपर से चली गई है तो भैया ये क्लासेस रेगुलर देखना, फिर पक्का दिमाग में आ जाएगी, ठीक है। सॉरी आपका आंसर फोर्थ नहीं, आपका आंसर होगा फर्स्ट वाला, लिमिटिंग की जगह लिमिटेड आ जाएगा। एक बार मैं बता देता हूं आप लोगों को, लिमिटिंग की जगह लिमिटेड हो जाएगा, ठीक है। चलो फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट मतलब विशिएट मतलब है मेरे भाई किसी चीज को एफर्म करना, किसी चीज को बिल्कुल क्या करना, कंफर्म करना। विशिएट मतलब क्या है, किसी चीज को कंफर्म करना है, एफर्म करना है। तो बताओ इसका आंसर क्या होगा, विशिएट का एंटोनियम क्या होगा? वॉयलेट, किसी चीज को खंडन कर देना, वॉयलेट कर देना, ठीक है, खराब कर देना, बेसिकली वॉयलेट है, इलीगल उसको घोषित कर दिया, ठीक है। एक कलर भी होता है आपका, स्पेलिंग है ध्यान रखना बस। एफएम तो इसका सिनोनिम चला गया। कैंसिल कर देना, एनल मतलब नलीफाई कर देना, नलीफाई। चलो आप बताओ इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ। इसका मतलब क्या हो जाएगा, कैंसिल कर देना। वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है ठीक है ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं आगे। We found both to be very quiet and subdued. अब देखो इधर आ जाओ भाई, ये क्या है आपका पी क्यू आर एस। अब इस पी क्यू आर एस को हम पढ़ेंगे स्टोरी की तरह, ठीक है। पहले सारे पढ़ लो। We we found both to be very quiet and subdued, ठीक है। सबड्यू मतलब झुके हुए एक तरीके से। Later when we became Good friends, they told us about their tragic loss. अच्छा, the Mehras were newcomers to the neighbourhood. जब मैंने ये वर्ड देखा लेटर तो मुझे इससे पता चला बाद में, बाद की बात हो रही है, तो ये तो स्टार्टिंग में आ ही नहीं सकता। अगर बी कहीं पे ऑप्शन है तो मैं ऐसे ही काट दूंगा। Next, my wife and I called on them. किसको कॉल करा? उनको कॉल करा, तो उनको कौन पता ही नहीं मुझे, तो भैया सी की बात हो रही है तो सी तो पहले आ गया। The Mehras were newcomers to the neighbourhood. D, my wife and I called on them to ask if they need any help. ठीक है, फिर क्या होगा, हमने उनको देख के, हमें, हमने जब उनको देखा तो हमें, हमें देख के उनको क्या लगा, मतलब हमने जब उनको देखा तो हमें क्या लगा, उनको नहीं हमें क्या लगा, बड़े ही शांत है। If we found both to be very quiet and subdued, ठीक है, सीधे साधे लोग हैं, बिल्कुल शांत है। मगर जब उनसे बात हुई, जब हम उनके अच्छे मित्र बन गए, तो उन्होंने बताया हमें कि क्या क्या ट्रेजिक लॉस हुआ। ये रहा C D A B correct है बिल्कुल। She may be the principal but it is the school administrator who rules the roost. भाई होगी वो प्रिंसिपल, मगर यहाँ तो but it is the school administration है, एडमिनिस्ट्रेटर है, उसकी दोष चलती है। रूल्स द रूस्ट मतलब होता है जो बंदा डोमिनेट करता है, जिसकी चलती हो, जो बंदा डोमिनेट करता है, जिसकी चलती है, ठीक है। तो इज डिपेंडेंट अपॉन हर, वो उसके ऊपर डिपेंडेंट है। अरे भैया डिपेंडेंट नहीं है, उसकी चलती है, ठीक है, ये तो कट गया। सबमिसिव है, आज्ञाकारी है, ओबीडियंट है, रेडी विलिंगनेस है, मतलब विलिंगफुल है, रेडी टू ओबे है, नहीं भैया। तो राइट प्रूफ कर दिया कुछ भी भैया, इज इन कंप्लीट कंट्रोल, जिसकी डोमिनेशन चलती है, जिसकी हुकूमत चलती है, जिसके हाथ में कंट्रोल हो, तो रूल्स द रूल्स मतलब होता है टू डोमिनेट समवन।
कई बच्चे पूछ रहे हैं सर वोकैब कैसे करें। देखो भाई वोकैब के लिए, ग्रामर के लिए अब बचे हैं आपके पास बहुत ही कम दिन, ठीक है, बहुत ही कम दिन बचे हैं। आप मान लो, वही बता रहा हूँ, 15 दिन बचे हैं, मान लो 15 से 18 दिन बचे हैं आपके पास। तो मैं आपको बता देता हूं, आप देखो अगर वो ग्रामर और वोकैब आपको लेनी है और कोई आपको क्रैश कोर्स टाइप लेना है जिसमें आपको 40 वीडियोस तक मिल जाए, बाकी मतलब अगर आप हर मतलब दिन 3 वीडियोस भी देखोगे, 2 वीडियोस भी देखोगे, क्योंकि वीडियो की जो लेंथ है ना, देखो वीडियो की लेंथ ज्यादा नहीं है, वीडियो की लेंथ है 30 मिनट्स की, ठीक है, मैक्सिमम 30 मिनट, एक आधे की होगी 40, बाकी की लेंथ है 15 टू 20 मिनट्स, क्योंकि मैं सिर्फ क्वालिटी ऑफ कंटेंट में काम करता हूँ। अगर किसी को पेड कोर्स लेना है, पेड कोर्स, ठीक है, या पेड क्रैश कोर्स बोलो, क्योंकि सारे रिकॉर्डेड रहेगा, रिकॉर्डेड है, तो उसमें आपको वोकैब भी मिल जाएगी, ग्रामर भी मिल जाएगी, बिल्कुल रखते हुए, ध्यान रखते हुए किसका, बिल्कुल आपका ध्यान रखते हुए ssc पैटर्न को। चाहे आप ssc की तैयारी अगर कोई भाई आपका कर रहा है, आप उसको ही लेने के लिए बोल दो, मजा आ जाएगा उसे, वो भी आपको धन्यवाद करेगा। ssc की तैयारी कर रहे हो, एलडीसी की कर रहे हो, एमटीएस की कर रहे हो, सीजीएल की कर रहे हो, सीपीओ की तैयारी कर रहे हो, DSSSB की कर रहे हो, cuet की कर रहे हो, cuet ug की कर रहे हो, cuet pg की कर रहे हो, तो ये क्रैश कोर्स, ये जो फुल कोर्स है बेसिकली ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जा सकते हो, विनय कक्षा मेरी ऐप है, वो डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आप जैसे ही डाउनलोड करोगे, इसको ओपन करोगे, तुरंत आप जाओगे कहां पर, तुरंत मेरे भाई आप जाओगे स्टोर पे। जैसे यहाँ पे नीचे स्टोर दिखाई दे रहा है, आप इस पे क्लिक करोगे, यहाँ पे कोर्स आ जाएगा। ये कोर्स आपके लिए नहीं है, ये सिर्फ ssc वाले बच्चों के लिए है। ये कोर्स आपके लिए है। नीचे देखोगे तो नीचे आपको cuet का भी कोर्स मिल जाएगा, यहाँ से भी आप ये कोर्स ले सकते हो, ज्यादा नहीं है, 950 वैल्यू रखी है बस मैंने। इसमें आपका सारा कवर हो जाएगा, इसमें आपके ssc पूरी कवर हो जाएगी, बैंक पूरी कवर हो जाएगी, आपका DSSS भी कवर हो जाएगा, जो भाई cuet का पैटर्न है वो पूरा कवर है। तो अगर कोई मेरा भाई सिर्फ इंग्लिश का कोर्स है, मैं दोबारा बता देता हूँ, पहला पॉइंट सिर्फ इंग्लिश का कोर्स रहेगा ये, ठीक है। दूसरे बात, इसी कोर्स में मैंने प्रैक्टिस भी करा रखी है। तीसरी बात क्या मिलेगा सर? सर इसी कोर्स में आपको वोकैब भी मिल रही है इंग्लिश में, ग्रामर प्लस वोकैब। चौथा, इसी में मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दूंगा, कोई भी इंग्लिश इंग्लिश का आपको कहीं से भी कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे भेज सकते हो, मैं वॉइस टेक्स्ट के थ्रू आपको बता दूंगा। जो मेरा कोर्स लगेगा लेगा उसको ये सारे बेनिफिट मिलेंगे। इस कोर्स को लेने के लिए अगर आपको कोई भी दुविधा आती है तो आप इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, nine to eight nine छह सौ नौ जीरो नाइन सिक्स, ठीक है मेरे भाई। तो ये चीज मैंने आपको बतानी थी, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
Next tenth, my hands were eager for tore up that awful letter. चलो ये बताओ आप, मैं तब तक थोड़ा पानी पी लेता हूँ, आप लोग बताएं। My hands were eager, इसके जो मेरे जो हाथ है ना वो उस लेटर को फाड़ने के लिए बड़े ही ईगर हैं, बड़े ही उत्सुक हैं, जल्दी से मैं फाड़ना चाहता हूँ। अभी फाड़ दिया मैंने, जब मैंने फाड़ा ही नहीं तो टोर कैसे हो गया, सेकंड फॉर्म कैसे आ गई, पास्ट कैसे आ गया। जब मुझे कोई चीज फाड़नी है, कोई चीज करनी है, ठीक है, अभी वो चीज स्टार्ट हो गई या नहीं हुई, अभी अनस्टार्टेड एक्शन है, अभी मुझे वो चीज करनी है, तो अनस्टार्टेड एक्शन के लिए मैं इन, अ, इन्फिनेटिव का यूज करता हूं। तो टू प्लस वी वन का यूज होगा, क्या आएगा, to tear up. My hands were eager to tear up that awful letter. भाई जिसका मेंस भी हो वो भी ये वीडियो को देखना, पक्का आपका बिल्कुल फायदा होगा मेरे भाई, ठीक है। आ जाओ, select the misspelled word. Misspelled word बताने हैं। एक्सीड करना मतलब आगे बढ़ना, किसी से एड्रेस, जो आपके घर का एड्रेस है, किसी को एड्रेस करना, कोई चीज बताना। अटेम्प्ट जो आपका अटेम्प्ट होने वाला सी एच एस एल का, ठीक है। एनेक्स, एनेक्स की स्पेलिंग गलत है, एनेक्स की स्पेलिंग होती है A double N E X. Annex की स्पेलिंग क्या होती है, A double N E X. Annex का मतलब होता है किसी का कंट्रोल ले लेना, to take control of someone, something या someone, control. Make a list of most the things, underline आपका ये है मेरे भाई, ठीक है। तो make a list of most the things you would like to do once. देखो भाई, पहले तो मेरी बात आप समझो, जो कह रहा है एक लिस्ट बनाओ उन चीजों की जो आप करना चाहते हो, जो आप एक बार करना चाहोगे, अ, जब ये लॉकडाउन ओवर हो जाएगा तब, ठीक है। तो आप मुझे एक बात बताओ, पहले तो आप ध्यान रखो मोस्ट के साथ कोई प्लूरल चीज आ सकती है। लाइक अगर ये होता मोस्ट थिंग्स।
मोस्ट थिंग्स तो ये करेक्ट था, मोस्ट के साथ द नहीं आएगा। दूसरी बात, या तो ये होता most of the things, most के बाद ऑफ आता तो भाई ये भी कहना बिल्कुल सही है। मेरी बात तो समझ लो, अगर ये समझ लिया ग्रामर भी इंप्रूव हो रही है आपकी, तो भैया ये तो गलत है यहाँ पे, ठीक है। अब ईच आ नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि ईच क्या होगा, ईच होता है भैया एक के लिए, ईच बॉय ईच के लिए, यहाँ तो थिंग्स है प्लूरल है तो कट गया, इंप्रूवमेंट तो हमें चाहिए। मैनी, फिर होता है मैनी, मैनी थिंग्स तो भी सही है, मैनी द थिंग्स, मैनी आ होता है, मैनी द कुछ नहीं होता तो मैनी तो नहीं होगा। यहाँ पे ऑल सही है, क्यों? क्योंकि ऑल की पेयरिंग ऐसे रहती है, ऑल प्लस में द प्लस में प्लूरल नाउन, तो ये सही है, ऑल द थिंग्स, ये आपका सही है। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लग रही हो, वीडियो अच्छी लग रही हो तो मेरे भाई लाइक करना और एक काम और कर देना, किसी बंदे को शेयर कर देना। वो कहते हैं ना सिर्फ, अ, किसी ने आप, आपने किसी की मदद करी वो आपको थैंक यू बोल रहा है तो थैंक यू मत बोलो भाई, बस तीन लोगों को बोल दो कि किसी और की मदद करे, आप चार लोगों को शेयर कर देना वीडियो, ठीक है। चलिए, select the most appropriate antonym of the given word. यार ऑगमेंट, ऑगमेंट मतलब होता है किसी चीज, कोई भी चीज बढ़ाना, इंक्रीज करना, ठीक है, मल्टीप्लाई करना, बढ़ाना किसी चीज को, प्रोफ्लिगेट करना, इंक्रीज करना, मल्टीप्लाई करना, बढ़ाना, इंक्रीज करना। एम्पलीफाई का मतलब होता है, वो गाना नहीं एम्पलीफाई, एम्पलीफाई का मतलब होता है किसी चीज को एनलार्ज करना, मैग्नीफाई करना, वही बढ़ाना एक तरीके से, ठीक है। तो यार ये तो सारे सिनोनिम है, हमें तो एंटोनियम चाहिए, एंटोनियम हो जाएगा डिक्रीज आपका आंसर, एंटोनियम क्या हो जाएगा आपका, डिक्रीज आंसर हो जाएगा, खत्म। ये सिनोनियम, सिनोनियम बताना है किसका, प्रिसाइजन का। प्रिसाइजन, प्रिसीजन, प्रिसीजन का मतलब होता है बिल्कुल, देखो मैं बोलूं प्रिसाइज इस वर्ड से बना है तो इसका मतलब है बिल्कुल एक्यूरेट। आप लोग जब पेपर लगाते हो मेरे भाई, जैसे मैं आप लोगों के लिए पेपर अपलोड करूंगा अपना, कल टेक्स्ट बुक का पेपर लगा के लाइव, ठीक है, तो वो अपलोड करूंगा, देखना कि मेरी एक्यूरेसी क्या होगी, मैं किस हिसाब से करता हूँ, चाहे मेरा एक क्वेश्चन गलत हो, चाहे पचास में से पचास मारूं, चाहे एक क्वेश्चन गलत हो, मेरी एक्यूरेसी हमेशा अच्छी रहती है, नाइन्टी प्लस रहेगी। तो प्रिसाइजन मतलब है एक्यूरेसी, आपको अपनी एक्यूरेसी पे काम करना। वेगनेस मतलब जो चीज स्पष्ट ना हो। एस्टिमेशन जो आप एस्टिमेट लगाते हो, ठीक है। निग्लेक्ट मतलब किसी को शन कर देना, एस एच यू एन मतलब क्या कर देना सर, शन करना मतलब, शन करना मतलब किसी को इग्नोर कर देना सर, इग्नोर करना मतलब, इग्नोर करना मतलब किसी को अवॉइड कर देना सर, अवॉइड करना मतलब, अवॉइड करना मतलब किसी को ओवरलुक कर देना सर, ओवरलुक करना मतलब, ओवरलुक करने का मतलब हो गया किसी को कंडन कर देना, C O N D O N E. लो भैया खोल दिए सर, इसका मतलब, इसका मतलब हुआ किसी को कास्ट, कास्ट असाइड कर देना सर, ये क्या कर रहे जा रहे हो आप भैया, निग्लेक्ट करना मतलब इग्नोर कर देना, अवॉइड कर देना, कास्ट असाइड एक फ्रेजल वर्ब है मतलब इग्नोर करना, कंडन कर देना, ओवरलुक करना, शन कर देना, ये सारे वर्डों में से सिर्फ एक वर्ड है जो आपके पेपर में नहीं आया, वो वर्ड है इग्नोर, बस, बाकी सारे पेपर में आ रखे। तो लिख लोगे तो अच्छी बात है, अभी भी हमारी क्लास नहीं बढ़ रही तो हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है ना।
तो ये चीजें ध्यान रखना। आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, प्रिसाइजन का आंसर होगा आपका एक्यूरेसी, ठीक है। लगा उन्होंने क्या सोचा कि भैया ये कभी भी सक्सेसफुल नहीं होगा लाइफ में, कभी भी सक्सेसफुल नहीं होगा, ठीक है, सक्सेस कभी नहीं मिलेगी। तो ये आया ही, ही के साथ ये मोडाल आई, तो मोडाल के साथ क्या होता है, ही वुड नेवर। मोडाल के साथ आपको क्या चाहिए, एक वर्ब चाहिए, ये तो आपका एडवर्ब है, आपको एक वर्ब चाहिए। देखो मेरे भाई समझो, सक्सेस, सक्सेस अ, क्या कहते हैं, success is not, uh, success is a basically success is a destination, ऐसे कहते हैं ना लोग, ठीक है। देखो सक्सेस जो है ना, success is a journey, success एक जर्नी है। सक्सेस का मतलब है, सक्सेस एक नाउन है मेरे भाई, नाउन। अभी आप समझोगे, ध्यान से समझो, ध्यान से, अरे पूरी नॉलेज मिलेगी आपको। सक्सेसफुल, फुल लग गया ना, ये एक एडजेक्टिव होता है। ही इज सक्सेसफुल, तो सक्सेसफुल वहां पे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन गया, ठीक है। सक्सेस इज अ जर्नी, तो यहाँ पे सक्सेस नाउन हो गया। देखो जैसे मैं बोलूं सक्सेस इज अ जर्नी, ठीक है, तो यहाँ पे सक्सेस क्या, किसकी बात हो रही है, क्या सब्जेक्ट है, ये एक नाउन है, ठीक है। मैं बोलूं ही इज सक्सेसफुल, क्या समझो, तो ये ही की विशेषता बता रहा है, ये एडजेक्टिव हो गया और बन कैसा गया, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन गया ये, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पे क्या चाहिए, मेरे को इस मोडाल के लिए चाहिए एक वर्ब। वर्ब होती है मेरे भाई, वर्ब होती है succeed, that he would never succeed, ये वर्ब। आगे बस समझ में, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर किसी को आ गई हो तो बिल्कुल ऐसे लाइक करके बोल दो सर मजा आ गया, क्या बताया, ऐसे बोल देना, ठीक है, मेरा दिन बन जाएगा। To put one's foot in one's mouth, ठीक है, अपने जो फुट है, अपना आपका जो पैर है, पैर का जो अंगूठा है वो अपने आप मुंह में रखो और अचानक से आपका रिलेटिव आ जाए, ठीक है, अचानक से आपके ससुर जी आ जाए, तो क्या होगा, एक्सीडेंटली एम्बेरस हो गए आप, ठीक है। आपने अपने आप को तो कर ही दिया एम्बेरस, शर्मिंदगी आपको तो महसूस हो ही गई, आपने उनको भी कर दिया शर्मिंदा, ठीक है। टू एक्सीडेंटली एम्बेरस और अपसेट समवन, ये आंसर। थर्ड ऑप्शन कहाँ चला गया, लिखने वाले ने थर्ड ऑप्शन ही नहीं लिखा। ऑफ द गिवन सेंटेंस, भाई पैसिव फॉर्म है, टाइम वेस्ट मत करो, आगे बढ़ो जल्दी जल्दी। द, द डिजास्टर मैनेजमेंट टीम ये आया है, वी टू है, वी टू किस में चेंज होता है, वॉज वर, वॉज या वर प्लस में वी थ्री, देख लो कहाँ पर है, ये हैव भी नहीं, बीइंग तो कॉन्टिन्यूस में आता है, ये रहा वर रेस्क्यूड, यही आंसर हो गया। द फ्लड बिल्कुल सही है, आगे बढ़ो, टाइम वेस्ट नहीं करना इसमें। Doctors who deals with bone problems, भैया क्या बोलते हैं उसे, ऑर्थोपेडिस्ट बोलते हैं, ये तो सबको मालूम है। Derma, derma is the root word of skin, तो डर्माटोलॉजिस्ट कौन होते हैं, जो स्किन के डॉक्टर होते हैं, स्किन स्पेशलिस्ट। ऑर्थो, ऑर्थो आ रहा है, डोंट आ रहा है, तो डेंटिस्ट हो गया ये, ठीक है, जो दांतों से डील करे बेसिकली। ऑर्थो डेंटिस्ट कौन होगा, जो डेंटल चीजों से डील करे। कायरोपोडिस्ट, जो कायरोप्रैक्टिशनर होते हैं ना, कायरोपोडिस्ट, ये डील करते हैं फीट से, फीट, तो आपका आंसर थर्ड हो जाएगा। Shekhar Gupta is one of the dash journalist of India. भैया यार ये तो पूरा वोकैब बेस्ड है, देख लो। पर्टिनेंट मतलब होता है कोई चीज बड़ी ही रेलिवेंट हो, ठीक है, ये तो होगा नहीं। एक्सपोनेंट का मतलब क्या है? एक्सपोनेंट का मतलब है अगर इंसान के बारे में बात हो रही है तो एक सपोर्टर। इमिनेंट मतलब होता है वेरी सून, बहुत ही जल्दी, एकदम। एमिनेंट मतलब होता है well respected, well known, well known. आपका आंसर हो जाएगा eminent, E M I N E N T. Shekhar Gupta is one of the eminent journalist of India. Next, given below are four, ठीक है, पी क्यू आर एस है, पी क्यू आर एस आप लोगों ने बताने हैं। चलो भाई बताओ, ये भी पी क्यू आर एस आ गया, बहुत आसान है ये तो, और आसान है, सब आसान है आज के टाइम। किसका फेस पता ही नहीं कुछ, बट एक कंजंक्शन है, कंजंक्शन से कभी भी स्टार्ट नहीं होता है, तो सी ये तो कट गया। देखो आपको बहुत चीजें सीखने को मिलेगी, सीखना। फिर आ गया बी डी, बस इसमें ना देखो सारे अलग अलग है, सी अलग, डी अलग, बी अलग है, बस एक ढूंढ लो स्टार्टिंग का। ए तो कट गया क्योंकि बट से स्टार्टिंग होती नहीं है, ठीक है। लो अभी आराम से अच्छी अच्छी राइटिंग में समझाता हूँ। ए तो कट गया, बट कंजंक्शन है, कंजंक्शन स्टार्टिंग नहीं होती। अब देखो क्या रहा है, कह रही है my hand reach out to grab the handle of the door that let into the kitchen, ठीक है। बस वो अपना हाथ बढ़ा ही रही थी डोर को पकड़ने के लिए, बट हुआ क्या, बट आई मिस्ड, उसने मिस हो गई वो, और went sprawling across the kitchen floor, kitchen floor की तरफ समझ लो वो गिर गई या गिरने को आगे बढ़ी, ठीक है। तो डी हो गया, सी हो गया, यही आंसर है। आगे भी पढ़ लेते हैं। My mother looked up, uh, up, uh, in time to see me fall, मुझे गिरते हुए उन्होंने देखा। Her face had the most, बिल्कुल डर गई वो और बिल्कुल चौंक गई, बहुत चक्की हो गई, एकदम से डर गई वो। यही आपका करेक्ट आंसर। लो क्या कहानी बनाई है तुम्हारे भाई ने, भाई बात की खत्म। आ जाओ नेक्स्ट आ जाओ। The doctor felt some medicine with the instructions for giving them, ठीक है। तो डॉक्टर ने बोला दिए भाई कोई मेडिसिन दी इंस्ट्रक्शंस के साथ। One was to dash down the fever and another to become an acid condition, ठीक है। एक थी भाई ओवरकम करने के लिए एसिड को, किसी चीज को जो भी उनके पेट में एसिड हो रहा होगा, और दूसरी है फीवर को कम करने के लिए। One was to dash down the fever. Bring, shrink मतलब सिकुड़ना, रिड्यूस मतलब कम करना, डिक्रीज मतलब कम करना, सबका मतलब कम करना है सिर्फ ब्रिंग को छोड़ के। अब मेरी बात सुनो, अब देखते हैं आप में से कौन आंसर देता है इसका, मैं तो बता ही दूँगा आप लोगों को, ठीक है। देखो आपको एक चीज बताता हूँ, ब्रिंग डाउन, ब्रिंग डाउन, जब मैंने इस डाउन को देखा तो मुझे पता है ब्रिंग डाउन एक फ्रेजल वर्ब होती है, क्योंकि मैं मेहनत करके आया हूँ बच्चा, मैं आपके लिए बात कर रहा हूँ, आप मेहनती बच्चे हो, तो जैसे पढ़ने वाला बच्चा देखेगा ब्रिंग डाउन, वो क्या कहेगा, ब्रिंग डाउन का मतलब होता है टू रिड्यूस, कम करना, और डाउन के साथ ब्रिंग ही बिल्कुल सही बैठ रहा है, तो ब्रिंग डाउन ए ही मेरा आंसर है, खत्म कहानी। नेक्स्ट, ये हो गया कम। फिर the germs dash influenza can exist only in acid condition. The germs किसका germs, at to of, of the germs of, ये तो बहुत ही आसान था। He said there was dash to worry, he said, he said there was dash to worry, worry if the fever did not go up above एक सौ, कि भैया एक सौ तीन सौ पर फीवर ना जाए तो कोई दिक्कत नहीं है चिंता वाली, तो कोई चिंता, there is nothing to worry, nothing to worry यार इतना आसान है, नथिंग टू वरी, नोबडी है, किसी पर्सन की बात तो हुई नहीं रही, एवरीथिंग नहीं, एनीथिंग नहीं, नो नथिंग। फिर क्या, he said there was nothing to worry, this was and dash of flu and there was no danger if phenomena could be, this was and dash क्या होगा, एपिडर्मिस था। एपिडर्मिस मतलब होता है भैया derma, derma, derma is skin, outer layer of skin is called epidermis. नहीं, एपिडेमिक था, मतलब जो चीज महामारी हो जाए, फैल जाए एक पर्टिकुलर एरिया में, एक लार्ज पैमाने में फैल जाए, उसे एपिडेमिक कहते हैं। जो ओवरऑल द ग्लोब फैल जाए उसे पेंडेमिक कहते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा एपिडेमिक, ठीक है। इरोजन, सॉइल इरोजन पता ही है आपका, एक्सप्लोजन, बम बम फट जाए, थर्ड आंसर हो गया। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, this was and dash, this, this one and dash of flu and there was no danger if, if, अरे क्या हो गया, एक मिनट, हाँ, इफ फिनोमिना, एक मिनट रुकिए, हाँ, if if pneumonia could be, sorry, if pneumonia could be dash, मैं क्या हूँ स्क्रीन बार बार क्यों जा रही है, उसके चलते मैं निमोनिया कोई फिनोमेना पढ़ने वाला था। बचा, बचाना, पोस्टपोन मतलब, पोस्टपोन क्या यार, मतलब वर्ड बताओ, डेफर कर देना, पोस्टपोन मतलब किसी चीज को डेफर कर देना, डी ई एफ ई आर। और क्या हो सकता है, पोस्टपोन मतलब डिले कर देना, डिले। प्रोटेक्ट करना, बचाना, प्रिजर्व मतलब किसी चीज को सेव करके रखना। अरे भैया प्रिवेंटेड ही होगा, कुड बी प्रिवेंटेड, वैसे भी कुड आ रहा है, मोडाल आ रहा है, बी आ रहा है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, चलो सभी थर्ड फॉर्म में कोई नहीं। पच्चीस हो गए।
यही है, जो बच्चों को नहीं पता मैं उनको एक बार दोबारा से बता देता हूँ। जैसे मैं हमेशा कह रहा हूँ आप लोगों को बार बार कि मॉक लगाओ, मॉक लगाओ, तो अगर आप लोगों को लेना हो तो आप हमारा मॉक ले सकते हो। 10 मॉक हैं 900 के, ठीक है, जिसमें CUET PG, DU LLB, BHU LLB को रखते हुए भी, बेसिकली cuet को ही ध्यान में रखते हुए हमने मॉक को डिजाइन करा है। तो ज्यादा आपको लोड पड़ेगा नहीं, मतलब आपको ये ले लो, आप कहीं से भी कंपेयर करोगे तो क्या है, मतलब 90 रुपीज का आपको एक मॉक पड़ रहा है, ये चीज ध्यान रखना। तो हमें ये है कि भाई सब लोग मॉक लगा पाए, क्योंकि कई भाई हमारे होते हैं जो बाहर से हैं, कहीं दूर से तैयारी कर रहे हैं, और मुझे मालूम है फाइनेंशियल प्रॉब्लम सभी की रहती है, तो भाई देखो मगर मॉक पेपर में लगाने जरूरी है, ये बात ध्यान रखना। तो मॉक एसेंशियल है, चाहे आप हमारे लिए या कहीं से भी यूज करें, ठीक है, कहीं से भी आप मतलब ले सकते हैं। और अगर जो हमारे लेना चाहे तो वो इस इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। तो चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।